तो कैसे हैं सिक्सर के चाहने वाले, विकेट के मतवाले, क्रिकेट के दीवाने? उम्मीद है कि ना आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पाकिस्तान सुपर लीग 2023 मैच नंबर 25। अगर हम इस मैच की बात करें तो Peshawar Zalmi versus Quetta Gladiators के बीच में खेला जाएगा। पेशावर जालमी की बात करें तो जो इनकी कहानी चल रही है भाई साहब ना, एक मैच में जीतते हैं तो अगले मैच में मुंह बना लेते हैं, आते हैं मैच हार के चले जाते हैं। लेकिन प्लस पॉइंट इनके लिए ये है, पिछला मैच लाहौर कलंदर जैसी टीम को हरा के आ रहे हैं, जो कि इस टूर्नामेंट में ना सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस कर रही, टॉप पे बनी हुई है। जब टॉप की टीम को हराते हैं ना तो कॉन्फिडेंस तो हाई हुआ होगा। बाबर आजम कहते हैं माशाअल्लाह क्या जीत हासिल करी है हमने। वहीं दोस्तों क्वेटा की बात करें तो क्वेटा ना दूसरे नंबर पे है, ऊपर से नहीं नीचे से दूसरे, I think सबसे नीचे है, पता नहीं कराची सबसे नीचे है कि या मतलब क्वेटा सबसे नीचे, मतलब दोनों में से कोई नीचे है। लेकिन क्वेटा भी ना पिछला मैच कराची से जीत कर आया। और क्वेटा की बात करें ना, इस सीजन 2 मैच जीते और दोनों ही मैच ना कराची से जीते और एक प्लेयर के बदौलत जीते। दोनों ही मैच कराची से जीते और दोनों ही मैच मार्टिन गुप्टिल की बदौलत जीते। मार्टिन गुप्टिल कहता है कि भैया मैं किसी के सामने कैसे खेलूं, अपने को क्या मतलब है, लेकिन जब कराची किंग्स आएगा तो अपन मैच जिता के जाएगा। तो क्वेटा ने 2 मैच जीता, दोनों कराची से जीता और मार्टिन गुप्टिल की बदौलत जीता है। अगर हम बात करें पेशावर वर्सेज क्वेटा की, जो इससे पहले इनके बीच में एक मैच खेला गया था PSL 2023 का, उस मैच को पेशावर जालमी ने क्वेटा को एक तरफा रौंद दिया था, बोला था तुम्हारी बस की ना है हमें हराना। तो पेशावर तो चाहेगा ना फिर से ऐसी परफॉर्मेंस दोहराते हैं और करते हैं मैदान फतेह, प्ले ऑफ में अपनी जगह पक्की कर लेते हैं, क्योंकि अगर पेशावर ये मैच जीत जाएगा प्ले ऑफ में इसकी जो जगह होगी वो पक्की हो जाएगी। क्वेटा ये जीते हारे उसको पता है कुछ होना नहीं है, अपने को तो बाहर जाना है, तो चलो बिंदास होकर खेलते हैं। अब तो इनको कोई डर नहीं होगा हारने जीतने का, क्योंकि कुछ फर्क तो पड़ने वाला नहीं है हार जीत से। जो टीम ऐसी हो जाती है जिनको फर्क ना पड़े हार जीत से, वो थोड़ी सी खतरनाक हो जाती है। वो उनकी कहानी कुछ ऐसी होती है, हम तो डूबेंगे सनम तुमको भी ले डूबेंगे। तो क्या क्वेटा पेशावर को डुबा पाएगा या पेशावर बोलेगा तुम्हारे बस की कुछ भी ना है, बस डायलॉग बाजी बंद करो। अगर हम इन दोनों टीमों के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात करें तो इससे पहले 20 मैच खेले गए इन दोनों के बीच में, जिसमें से 12 मैच जीता पेशावर जालमी ने, 8 मैच जीता क्वेटा ने। यानी हेड टू हेड में भी जो पेशावर की टीम है वो क्वेटा से बेहतर नजर आ रही है। रावलपिंडी के मैदान पे इससे पहले इनके बीच में एक मैच खेला, उसे भी पेशावर ने अपने नाम पे किया। यानी रावलपिंडी के मैदान पे पेशावर की जो टीम है वो क्वेटा को कहती है हमसे जीतेगा। शकल देखिए अपनी। लास्ट 5 मुकाबले की बात करें तो 5 के पांचों मैच जो पेशावर जालमी की टीम है क्वेटा को रौंदा है। तो वक्त बदल डाला, जज्बात बदल डाले किसने, पेशावर ने क्वेटा के आखिरी के 5 मैच में। मतलब इनको एक भी मैच ना जीतने दिया। मतलब परफॉर्मेंस करो किसी के सामने तो ऐसी छप्पर फाड़ के करो, कुछ भी हो जाए मैच तो हम ही जीतेंगे। तो भैया आज के मैच में क्या होगा, चलो एनालिसिस करते हैं और फिर जानते हैं। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना। क्यों बनता है? क्योंकि आपको पता है मैं कोई हीरो हूँ ना हूँ, कोई सेलिब्रिटी हूँ ना, मैं तो आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अपने भाई का सपोर्ट अगर आप ना करेंगे तो कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए? ना जी, कोई भी ना आएगा। करना क्या है भाई साहब, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना।
और अगर आपको सभी मैचों में फ़ायदे में रहना है तो मेरा Telegram भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि जिन लोगों ने पहले से ज्वाइन किया हो तो काफ़ी फ़ायदे में, काफ़ी मज़े में भाई साहब। अगर आपको भी सभी मैचों में फ़ायदे में रहना है तो मेरा Telegram ज्वाइन कर डालें। बस एक चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पर बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लिया गया, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग, ये जो मैच है ना, वेडनेसडे 8 मार्च इंडिया टाइम अनुसार 7:30 PM से आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हैं। यह मुकाबला खेला जाएगा पिंडी क्लब ग्राउंड रावलपिंडी में। अगर हम यहाँ की पिच रिपोर्ट की बात करें तो जो पिछला मैच Peshawar Zalmi versus Lahore Qalandars के बीच में खेला गया था ना, इसी मैदान पे खेला गया था। और उस मैच की वीडियो में जब मैंने बनाई है तो पिच रिपोर्ट के पुर्जे पुर्जे खोल के रख दिए हैं, मतलब A to Z सारी चीज़ें बताई हैं। जिन लोगों ने वीडियो देखी होगी उनको सब कुछ पता होगा। जिनको फुल पिच रिपोर्ट चाहिए रावलपिंडी की, वो वीडियो जाके देख सकते हैं, क्योंकि बार बार वही चीज़ें बताने से ना वीडियो लंबी हो जाती है। तो बस हम बेसिक चीज़ें जान लेते हैं। यहाँ का जो पिच है सपाट है, बैटिंग के लिए बहुत ज़्यादा बेहतर है। 175 से 180 के आसपास का यहाँ का जो एवरेज स्कोर है वो है। मतलब यहाँ पे आपको सभी मैचों में चौके छक्के भर भर के देखने को मिलते हैं, हाई स्कोरिंग मैच होता है। दोस्तों इस हाई स्कोरिंग ग्राउंड पे कौन सी टीम बढ़िया परफॉर्मेंस करेगी, जो मैच होगा उसे जीतेगी, चलो जानते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर पेशावर जालमी की। अगर हम इनके खेमे में चेंजेस की बात करें तो बाबर आजम बोले कि ना जी ना बेटे, चेंज करने की बात बात मत कर, इसी टीम ने मैच जिताया लाहौर जैसी बड़ी टीम के सामने। क्योंकि इस मैच में जो पेशावर जालमी की बल्लेबाजी थी वो भी काफ़ी शानदार रही। बाबर आजम के साथ इस बार मोहम्मद हैरिस नहीं, सेम अयूब ओपन करने आए थे और क्या शुरुआत दिलाई थी भाई साहब। मतलब ऐसा पत्ता खोला था ना, चाहे हारिस रऊफ आए, चाहे राशिद खान आए, चाहे शाहीन शाह अफरीदी आए, चाहे जमान खान आए, सबको तोड़ा और अच्छे से तोड़ा था। तो जो इनकी ओपनिंग जोड़ी थी काफ़ी बढ़िया चली। उसके बाद इनको लगा था कि जो पिछले मैच में 241 बनाया था लाहौर ने इनके सामने, उतना बना ले जाएंगे, बदला ले लेंगे। लेकिन उसके बाद कहते हैं ना, लाहौर की गेंदबाजी के सामने अच्छे अच्छे ना टिक पाते, इनके साथ भी वही हुआ। बाबर और जब सेम अयूब आउट हुए तो टॉम कोहलर कैडमोर हैं जिनकी 36-40 रनों की पारी आई थी, मतलब 35-40 रन बनाए थे। इनके अलावा और कोई बल्लेबाज टिक ही ना पाया, इसलिए ये मतलब 207-8 रन बना पाए और ऑल आउट हो गए। सोचो एक टाइम पे मतलब 10-12 ओवर में एक भी विकेट नहीं गिरा था, उसके बाद ये ऑल आउट भी हो गए। तो मगर बल्लेबाजी की बात करें तो इनकी बल्लेबाजी जो कमाल की है, लेकिन वो कहते हैं ना बाबर आजम को छोड़कर ऐसे बल्लेबाजी चले तो वाह वाह, नहीं तो स्वाहा, कब कौन आउट हो जाए कोई भरोसा नहीं है। चाहे हम यहाँ पे रोवमैन पॉवेल की बात कर लें, सेम अयूब की बात कर लें, मोहम्मद हैरिस की बात कर लें या हसीबुल्लाह खान की बात कर लें, मतलब सभी बल्लेबाज ऐसे ही हैं, मतलब चलते हैं तो बहुत दूर तक जाते हैं, नहीं तो उनका कोई भरोसा नहीं होता, 2-4 रन बना के चले जाते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे जो पेशावर की बल्लेबाजी इनको मजबूत मानूंगा। गेंदबाजी की बात करें तो जब से मुजीब और अजमत उल्लाह उमरजई आए हैं, मतलब चाहे ये अच्छी गेंदबाजी करे या ना करे, लेकिन बाकी की गेंदबाज बढ़िया गेंदबाजी करें। पहले मैच की बात करें मुजीब और अजमतुल्लाह उमरजई ने बढ़िया गेंदबाजी करी। दूसरे मैच की बात करें तो मुजीब थोड़ा सा महंगे हुए थे, लेकिन वहाब रियाज बोले कोई बात नहीं मुजीब तू महंगा हो गया तो तेरा सीनियर खिलाड़ी मैं हूँ, मैं आज अच्छी गेंदबाजी करके जाऊँगा। बाकी गेंदबाजों ने साथ दिया मुजीब को छोड़कर और गेंदबाजी इनकी बढ़िया हो गई और लाहौर जैसी मजबूत टीम को इन्होंने पीट डाला। तो पिछले मैच में इनकी बल्लेबाजी गेंदबाजी और उससे पिछले मैच में जो कराची के सामने मैच खेला था पेशावर ने, उसे भी जीता था, उसमें भी बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहे। तो बाबर बोलेंगे जैसे दो मैचों से परफॉर्मेंस कर रहे हैं भैया, ऐसे कंटिन्यू करते हैं तो चैंपियन भी बन सकते हैं। दोस्तों क्वेटा की बात करें तो अगर मोहम्मद हसनैन फिट हो जाएंगे तो इनके खेमे में वापसी हो सकती है। अगर हसनैन फिट ना होंगे तो I think तो ये भी सेम टीम के साथ उतरेंगे। सरफराज अहमद को पता है I think इनका लास्ट PSL हो, क्योंकि जो फ्रेंचाइजीज होगी इनको बोलेगी भैया टाटा बाय बाय, तुम्हारे बस की ना है अब यहाँ पे मैच वैच जिताना। लेकिन मैं सरफराज की बात करूँ, मैच ना जिताना, पिछले मैच में तो यार मार्टिन गुप्टिल के साथ मिलकर साझेदारी बनाई थी और मैच जिता दिया था, आखिरी तक not out होते हैं, लेकिन वो जीते थे किसके, मार्टिन गुप्टिल की वजह से। मार्टिन गुप्टिल की बात करें, दो मैच में बढ़िया परफॉर्मेंस आई है, दोनों कराची के सामने आई है, बाकी के सभी मैचों में फ्लॉप। बाकी अगर हम यहाँ पे जिनकी बात करें, जिनको भी मौका मिलता है सारे फ्लॉप हो जाते हैं। जैसे उमैर यूसुफ को 2-3 मैचों से मौका मिलना नहीं चल रहा है, नजीबुल्लाह जादरान को मौका मिला, पहले मैच में चले, दूसरे मैच में फ्लॉप। उमर अकमल को पिछले 2 मैचों से मौका मिला, एक मैच में चले, एक मैच में फ्लॉप। इफ्तिकार अहमद की बात करते हैं, इफ्तिकार भाई साहब को तो ऐसा जंग लगा है ना, आप सोच भी नहीं सकते यार। मतलब एक टाइम पे इन्होंने 6 छक्के मारे थे जब मतलब प्रैक्टिस कर रहे थे PSL के, और वहां से लगा था इफ्तिकार तो इस बारी PSL में ऐसा फोड़ेगा ऐसा फोड़ेगा ना, लेकिन मुझे नहीं पता था कि हर बार ये खुद ही फुट जाएंगे, जब भी आते हैं 2-4-5 रन बना के चले जाते हैं। तो जो क्वेटा की बल्लेबाजी है भाई साहब, एक आधा दो मैच में छोड़ दो, एक आधा दो मैच में एक आधा दो बल्लेबाजों की सही इनिंग आई है, नहीं तो सभी मैचों में सभी बल्लेबाज हमेशा फ्लॉप रहे। गेंदबाजी की बात करते हैं, इनके गेंदबाजों ने कुछ हद तक बढ़िया गेंदबाजी करी जब तक हसनैन खेले थे। हसनैन खेले थे सभी मैचों में विकेट चटका रहे थे। नसीम साहब भले ही थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहे थे लेकिन ज़्यादा फर्क ना पड़ रहा था। अपने नवाजे की बात करें तो मोहम्मद नवाज ने एक आधा दो मैच में बढ़िया बल्लेबाजी, एक आधा मैच में बढ़िया गेंदबाजी करी होगी, नहीं तो ये भी सभी मैच में फ्लॉप है। तो अगर हम इनकी गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी भी मुझे आधी अधूरी कहानी से नजर आ रही है, बल्लेबाजी की बात करें तो बिल्कुल टाई टाई फिश ही नजर आ रही है। तो अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपेरिजन करें एनालिसिस करने के बाद, तो जो पेशावर जालमी की टीम है सीधा सीधा क्वेटा से मजबूत नजर आ रही है। तो आज के मैच में क्या होगा चलो जान ही लेते हैं। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब करना बनता है ना। क्यों बनता है? क्योंकि आपको पता है मैं कोई हीरो हूँ ना हूँ, मैं कोई सेलिब्रिटी हूँ ना हूँ, मैं तो आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अपने भाई का सपोर्ट अगर आप ना करेंगे तो कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए? ना जी, कोई भी ना आएगा। करना क्या भाई साहब, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। तो सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियमानुसार अगर हम इस मैच की बात करें, जो मैच है ना वो 65 एंड 35 का, 65 Peshawar Zalmi and 35 Quetta Gladiators। तो अगर आप यहाँ पे चाहे जो मजबूत टीम है पेशावर जालमी उसके साथ जाना चाहे तो जा सकते हैं, लेकिन मैं अपनी बात करूं तो मुझे ऐसा लगता है जो मैच है ना क्वेटा ग्लेडिएटर्स अपने नाम पे कर सकता है। देखो भाई लोग, इसमें रिस्क है, अगर आप रिस्क ले सकते हैं तो मेरे साथ आ सकते हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है ये जो मैच है ना क्वेटा ग्लेडिएटर्स अपने नाम पे कर सकती है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा, क्या बोलूंगा, मेरा Telegram ज्वाइन करने के लिए। क्यों ज्वाइन करना? क्योंकि इस मैच की जो फाइनल prediction होगी ना वो आपको मेरे Telegram पर ही मिलेगा। जिन लोगों ने पहले से ज्वाइन किया वो काफ़ी फायदे में, काफ़ी मजे में। भाई लोग आप पीछे क्यों हो, आप भी ज्वाइन करो, फायदा उठाओ। बस एक ही चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना, क्योंकि मेरे नाम पे बहुत ही नकली Telegram चैनल बना लिया गया, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.